हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Regional Rural banks को कवर करेंगे। हमारे देश के आज़ाद हो जाने के बाद एक बड़ी प्रॉब्लम सामने आई। हमने देखा कि शहरों में तो कई सारे बैंक्स मौजूद हैं, लेकिन ये बैंक्स अपनी ब्रांचेस रूरल एरियाज़ में ओपन करने के लिए तैयार नहीं थे। बट हमारी सरकार जानती थी कि रूरल एरियाज़ को बैंकिंग सेक्टर से कनेक्ट किए बिना इकोनॉमिक ग्रोथ को अचीव नहीं किया जा सकता, और इसीलिए Regional Rural banks के कंसेप्ट को लाया गया, जहां पर नेशनलाइज्ड बैंक्स को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि वो Regional Rural banks को स्पॉन्सर करेंगे और यही regional rural banks rural areas को बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कराएंगे। बट Regional Rural banks को लाने की पूरी जिम्मेदारी सिर्फ नेशनलाइज्ड बैंक्स की नहीं थी। In fact in regional rural banks को नेशनलाइज्ड बैंक्स, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की पार्टनरशिप में बनाया गया था, जहां पर सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन सेंट्रल गवर्नमेंट का ही था। इस पार्टनरशिप में सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन 50% रखा गया था, नेशनलाइज्ड बैंक्स का कंट्रीब्यूशन रखा गया था 35% और स्टेट गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन यहाँ पर सिर्फ 15% ही रखा गया था। तो इस तरह 1975 में सबसे पहली बार Regional Rural banks की 5 ब्रांचेस ओपन की गई, जिन्होंने गांव वालों को लोन देना शुरू कर दिया। बट ये बैंक सिर्फ उन्हीं एरियाज में रहने वाले लोगों को लोन दे सकते थे जो कि इनके एरिया ऑफ ऑपरेशन के अंतर्गत आते थे। इन एरिया ऑफ ऑपरेशन को सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा निर्धारित किया गया था, जिसमें एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट या फिर आसपास के मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट्स को मिलाकर रखा गया था। और इस एरिया ऑफ ऑपरेशन को डिफाइन करते वक्त सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेट गवर्नमेंट और नाबार्ड से कंसल्ट करना भी ज़रूरी था। तो Regional Rural banks के बारे में एक बात तो ये हो गई कि ये Regional Rural banks सिर्फ अपने एरिया ऑफ ऑपरेशन में ही बैंकिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते थे। दूसरी बात ये है कि ये सिर्फ रूरल मासेस और वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी के लोगों को ही लोन दे सकते थे। कहने का मतलब अगर आप इनके एरिया ऑफ ऑपरेशन में लाई करते हो लेकिन वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को बिलोंग नहीं करते हो तो ये बैंक्स आपको लोन नहीं देंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट बात इनके बारे में ये है कि ये कंसेशनल इंटरेस्ट रेट पर लोन देते हैं, यानी अगर एच डी एफ सी 14% पर लोन दे रहा है तो यहाँ पर आपको सेवन टू एट परसेंट पर ही लोन मिल जाएगा। और जैसा कि हमने कहा कि 1975 में 5 रीजनल बैंक्स के साथ रीजनल बैंक्स को शुरू कर दिया गया था और देखते ही देखते 1990 तक इन बैंक्स की संख्या हो गई 196। बट प्रॉब्लम ये थी कि इनमें से लगभग सारी ब्रांचेस लॉस में थी, और लॉस तो होना ही था क्योंकि अगर कोई बैंक सिर्फ वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को ही लोन देगा तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर क्रेडिट रिस्क काफ़ी ज़्यादा होगा, पैसा रिटर्न आएगा इसकी कोई गारंटी ही नहीं है। उसके ऊपर से ये लोन्स कंसेशनल इंटरेस्ट रेट पर दिए जाने थे, ये स्कीम फाइनेंशियली वायबल थी ही नहीं। इसीलिए सरकार ने इन बैंक्स को रीस्ट्रक्चर और स्ट्रेंथन करने के लिए दो कमेटीज़ बनाई, बासु कमेटी और भंडारी कमेटी।
इन दोनों कमेटीज़ ने अपने रिकमेंडेशंस में Regional Rural banks की फंक्शनिंग में कुछ चेंजेस किए। इन्होंने कहा कि Regional Rural banks का जो एरिया ऑफ ऑपरेशन है उसे एक्सपेंड किया जाना चाहिए। इसके अलावा इन्होंने ये भी रिकमेंड किया कि Regional Rural banks के ऊपर लगी इस रेस्ट्रिक्शन को भी हटा देना चाहिए कि ये सिर्फ रूरल मासेस और वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को ही लोन दे सकते हैं, क्योंकि अगर ये रूरल मासेस और वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को ही लोन देंगे तो ये पुण्य तो कमा सकते हैं लेकिन पैसे नहीं। इसके अलावा इन कमेटीज़ ने ये भी रिकमेंड किया कि कंसेशनल इंटरेस्ट रेट्स पर सिर्फ प्रायोरिटी सेक्टर को ही लोन दिए जाने चाहिए। नॉन प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए Regional Rural banks को भी कमर्शियल इंटरेस्ट रेट्स अप्लाई करने के लिए अलाउ किया जाना चाहिए। तो अब अगर हम लोग Regional Rural banks की नंबर ऑफ ब्रांचेस और ईयर्स के रेस्पेक्ट में एक चार्ट ड्रॉ करें तो हम लोग देखेंगे कि 1975 में Regional Rural banks को जब शुरू किया गया था तब उनका नंबर सिर्फ 5 था, लेकिन कुछ ही सालों में 1990 तक ये नंबर बढ़कर 196 हो गया। बट इसके बाद Regional Rural banks की नंबर ऑफ ब्रांचेस लगातार घटने लगी और आज की डेट में यानी 2023 तक नंबर ऑफ ब्रांचेस सिर्फ 43 रह गई हैं। तो क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्या हुआ इन 15-20 सालों में कि ये नंबर इतनी तेज़ी से गिर गया। तो बेसिकली हुआ ये कि ईयर 2004-2005 में गवर्नमेंट ने Regional Rural banks के कंसोलिडेशन के प्रोसेस को शुरू कर दिया, जहां पर Regional Rural banks को उनके स्पॉन्सर्ड बैंक के साथ अमलगमेट कर दिया गया और ये सब किया गया था नरसिम्हन कमेटी की रिकमेंडेशन पर, जिसे कमेटी ऑन फाइनेंशियल सिस्टम यानी CFS भी कहा जाता है। तो ये थी डिटेल्स Regional Rural banks की। इंडिया की हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी और Indian Economy को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.